Hello everyone, welcome to rpscstudyhub. आज हम बात करेंगे 127वें samvidhan sanshodhan के बारे में कि ये क्या है और क्यों लाया गया है। बिल्कुल इजी लैंग्वेज में जो है हम इसको समझेंगे, ठीक है। तो आइए जानते हैं इसके बारे में। 127वें samvidhan sanshodhan विधेयक को राज्यसभा में मंजूरी मिल चुकी है। इससे पहले लोकसभा में भी क्या हो गया, ये विधेयक पारित हो गया था। यह विधेयक राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की अपनी ओबीसी सूची बनाने की शक्ति बहाल करने के लिए, यानी मेन इसका मोटो क्या है, राज्य और केंद्र शासित प्रदेश जो है वो अपनी अपनी ओबीसी सूची जो है वो बना सकते हैं। इससे पहले क्या हुआ था कि ये शक्ति जो है वो इनसे छीन ली गई थी 102वें samvidhan sanshodhan के द्वारा। लेकिन बाद में जब ये ला एक सौ सत्ताईसवां samvidhan sanshodhan जब लाया गया है 2021 में, तो ओबीसी सूची जो है, ठीक है, अपनी अपनी वापस से बना सकते हैं और ये शक्ति वापस से बहाल करने के लिए जो है वो लाया गया है। इसके तहत राज्यों को ओबीसी की सूची बनाने की शक्ति देने के लिए संविधान के अनुच्छेद 342 ए में, 338 बी में और तीन सौ छियासठ ट्वेंटी सिक्स सी में संशोधन करना है। तीन जो एक्ट है उसमें संशोधन जो है वो किया जाएगा। तो उससे पहले हम थोड़ा सा बैकग्राउंड भी जान लेते हैं, जैसे कि नवंबर उन्नीस सौ बानवे का जो इंदिरा साहनी बनाम भारत संघ का जो वाद है, उसमें क्या हुआ था कि ओबीसी आरक्षण की व्याख्या की गई थी और व्याख्या करते हुए ये बोला गया कि इसका आधार जो है वो सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े हुए जो लोग हैं उन तक मिलना चाहिए और इसमें कौन-कौन सी जो जातियाँ जो है वो आएगी, इसके लिए एक आयोग जो है वो गठन, गठन करने की जो है सिफारिश भी की गई थी। फिर उसी के बाद क्या हुआ था, उन्नीस सौ तिरानवे में जो है ओबीसी आयोग जो है वो बनाया गया था। तो उन्नीस सौ तिरानवे से लेकर 2018 तक जो है वो सेम व्यवस्था चलती रही बिल्कुल, ठीक है। फिर 2018 में क्या हुआ, 102वां samvidhan sanshodhan जो है वो लाया गया था। तो एक सौ दो, एक सौ दो, जो एक सौ दो जो samvidhan sanshodhan है उसमें तीन सौ अड़तीस बी, तीन सौ बयालीस ए और तीन सौ छियासठ ट्वेंटी सिक्स सी में भी जो है वो संशोधन जो है वो कुछ किए गए थे। तो इसके बारे में हम आगे देखेंगे कि इनमें क्या-क्या संशोधन किए गए थे। उल्लेखनीय है कि इस विधेयक के माध्यम से महाराष्ट्र में मराठा समुदाय से लेकर हरियाणा और उत्तर प्रदेश के जाट समुदाय को ओबीसी अति पिछड़ा वर्ग में शामिल करने और उन्हें आरक्षण देने का रास्ता जो है वो बिल्कुल साफ हो जाएगा। हालाँकि माना जा रहा है कि इस फैसले के बाद केंद्र सरकार पर आरक्षण की 50% की सीमा खत्म करने के लिए दबाव बनेगा। अब क्या होता है कि महाराष्ट्र में अगर मराठाओं को आरक्षण दिया जाता है तो आरक्षण में ठीक है उनको जो है ओबीसी में शामिल कर लिया गया मराठाओं को, लेकिन 50% जो आरक्षण की जो सीमा जो पहले से बनी हुई है यहाँ पर उसका उल्लंघन हो रहा है। तो हो सकता है कि केंद्र सरकार पर जो है ये 50% की सीमा खत्म करने का जो है वो प्रेशर भी जो है वो राज्य सरकार जो है वो बनाए।
102वें samvidhan sanshodhan विधेयक के कुछ प्रावधानों को स्पष्ट करने के लिए इसे संसद में पेश किया गया था। एक सौ सत्ताईसवां samvidhan sanshodhan क्यों लाया गया कि जो एक सौ दोवां samvidhan sanshodhan जो है अधिनियम जो है हमारा विधेयक, ठीक है, अधिनियम जो है यहाँ पर विधेयक नहीं, अधिनियम जो है उसके कुछ प्रावधान जो है वो स्पष्ट करने के लिए संसद में पेश किया गया था। अब जैसे कि हमें पता ही है कि 101, 102, 103, 104, ठीक है, एक सौ सौ के बाद जितने भी अमेंडमेंट हुए हैं वो सारे इंपॉर्टेंट बन जाते हैं एग्जाम के लिए। अभी लेटेस्ट जो है वो 104वां samvidhan sanshodhan जो है वो हो चुका है और 102 तो काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाता है, क्यों? क्योंकि अभी हाल ही में इसमें संशोधन हुआ है और एक सौ सत्ताईसवां samvidhan sanshodhan विधेयक जो है वो भी लाया गया है। और ये एक सौ दोवां samvidhan sanshodhan विधेयक जो क्या करेगा, जिसमें पिछड़े वर्गों की पहचान करने के लिए राज्यों की शक्ति को बहाल किया गया था। केंद्र सरकार के अनुसार राज्यों की शक्ति को बहाल करने का सीधा लाभ उन छह सौ इकहत्तर जन, सॉरी, इकहत्तर जातियों को मिलेगा जिनकी राज्य सूचियों में की गई अधिसूचना के रद्द होने का खतरा था। तो मतलब छह सौ इकहत्तर जातियों को जो है वो इससे लाभ भी मिलेगा। नेक्स्ट हम बात करें कि ओबीसी से जुड़ा हुआ नया संशोधन जो है वो क्या है, यानी एक सौ दोवां samvidhan sanshodhan क्या था और वो क्या पारित किया गया और दोनों का रिलेशन क्या है एक सौ दो का और एक सौ सत्ताईसवां samvidhan sanshodhan विधेयक का। 2018 में संसद ने संविधान में 102वां samvidhan sanshodhan जो है वो पारित किया था, जिसमें संविधान में तीन नए अनुच्छेद शामिल किए गए, जिसमें कौन कौन से थे, तीन सौ अड़तीस बी, तीन सौ बयालीस ए और तीन सौ छियासठ ट्वेंटी सिक्स सी। ये तीन अनुच्छेद जो है वो इसमें जोड़े गए थे। नए अनुच्छेद तीन सौ अड़तीस बी के जरिए राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन किया गया था, यानी एन सी बी सी का गठन जो है वो इसमें किया गया। इसी तरह एक और नया अनुच्छेद तीन सौ बयालीस ए जोड़ा गया जो अन्य पिछड़ा वर्ग की केंद्रीय सूची से संबंधित है, तथा तीसरा जो नया अनुच्छेद जोड़ा गया तीन सौ छियासठ ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स सी जो है वो सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों को परिभाषित करता है, जैसे S C, S T, O B C जो है इनको जो है वो परिभाषित करता है। अब थोड़ा सा हम डिटेल जान लेते हैं कि एक सौ दवा एक सौ दोवा samvidhan sanshodhan जो है वो क्या है, ठीक है, इसमें क्या क्या प्रावधान जो है वो है। अब सबसे पहले हम बात करते हैं तीन सौ अड़तीस बी के बारे में। ये तीन सौ अड़तीस बी, तीन सौ बयालीस ए और तीन सौ छियासठ ट्वेंटी सिक्स सी जो है ये, ये तीनों अनुच्छेद जो है वो नए जोड़े गए हैं। ओके, तो सबसे पहले बात करते हैं तीन सौ अड़तीस बी की। अब इसमें क्या हुआ, एक तो ये प्रावधान हुआ कि राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग जो है वो बनाया जाएगा, यानी एन सी बी सी जो है वो इसमें इसके तहत जो है वो बनाया जाएगा। इसको संवैधानिक दर्जा जो है वो मिल चुका है। इसमें क्या होता है, एक तो अध्यक्ष होता है, एक ही उपाध्यक्ष होता है और तीन सदस्य जो है इसमें होते हैं, और इसकी नियुक्ति जो है वो राष्ट्रपति करते हैं एन सी बी सी की। ओके, अब इसमें क्या है, टोटल नौ धाराएं हैं। अनुच्छेद तीन सौ अड़तीस बी के तहत जो, जो है इसमें तीन नौ धाराएं शामिल की गई है। तो इसमें धारा नौ है वो हमें देखनी है, क्योंकि जो एक सौ सत्ताईसवां samvidhan sanshodhan है उसमें धारा नौ के बारे में बात कही गई है। तो धारा नौ को देखते हैं। धारा नौ में ये बात कही गई कि सभी राज्य सरकार और केंद्र सरकार को एन सी बी सी से ओबीसी मामलों में परामर्श करना होगा। यानी एक सौ दोवां samvidhan sanshodhan ये कहता है धारा नौ के तहत कि जितनी भी राज्य सरकारें हैं, जितनी भी जो केंद्र शासित प्रदेश हैं और केंद्र सरकार है, वो एन सी बी सी से ओबीसी के मामले में, यानी ओबीसी का कोई भी निर्णय लेने से पहले क्या है, एनसीबीसी जो है हमारा राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग से क्या करेंगे, परामर्श करेंगे। परामर्श के बिना कोई भी निर्णय जो है वो नहीं ले सकते हैं। तो ये बात कही गई। उसके बाद में एक सौ दो संविधान संशोधन के तहत तीन सौ बयालीस ए जो है उसमें क्या है, दो धाराएं जोड़ी गई थी, दो धाराएं हैं, धारा एक और धारा दो। तो धारा एक जो है वो क्या कहती है, धारा एक ये कहती है कि संघ सरकार की नौकरियों में, ठीक है, किसी भी जाति को शामिल करने की अधिसूचना जो है, ओबीसी में अगर किसी जाति को शामिल किया जा रहा है तो उसकी अधिसूचना केवल और केवल राष्ट्रपति जारी करेंगे धारा एक के तहत। जबकि धारा दो क्या कहती है कि राज्यों की नौकरियों में किसी भी जाति को जो है वो अगर ओबीसी में शामिल किया जाता है तो इसकी अधिसूचना जो है जारी तो राष्ट्रपति करेंगे, लेकिन राज्यपाल से परामर्श जो है वो किया जाएगा, यानी राज्यपाल के परामर्श से जो है वो राष्ट्रपति जारी करेंगे। तो तीन सौ बयालीस ए में जो है वो धारा एक और धारा दो जो है वो जोड़ी गई जोड़ी गई। जबकि एक सौ सत्ताईसवें संविधान संशोधन अधिनियम में क्या होगा, हम आगे वैसे डिटेल से स्टडी करेंगे। उसमें क्या होएगा, धारा तीन जो है, ठीक है, एक और जोड़ी गई है, उसमें उसमें संशोधन किया गया है। नेक्स्ट हम बात करें अनुच्छेद तीन सौ छियासठ ट्वेंटी सिक्स सी जो है, छब्बीस सी जो है वो ये कहता है कि S C S T O B C जो है वो क्या होंगे, यानी सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े हुए वर्ग जो है उन सभी को जो है ये धारा जो है वो परिभाषित करती है प्रॉपरली एकदम। नेक्स्ट हम बात करें संवैधानिक प्रावधान क्या क्या है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद पंद्रह चार, पंद्रह पाँच और सोलह चार राज्य सरकार को सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों की सूची घोषित करने और उनकी पहचान करने की शक्ति प्रदान करते हैं, ये पता ही हमें। केंद्र और राज्य सरकारें एक अभ्यास के रूप में अलग अलग ओबीसी सूची भी जो है वो तैयार करती है। एक सौ सत्ताईसवें संविधान जो संशोधन विधेयक है इसकी पृष्ठभूमि भी हम देख लेते हैं। अब इसमें क्या होता है कि मई 2021 के मराठा आरक्षण के अपने फैसले में सुप्रीम कोर्ट द्वारा 102वें संविधान संशोधन अधिनियम को बरकरार रखने के बाद नवीनतम संशोधन की आवश्यकता पैदा हुई। अब इसके बारे में ये हुआ कि जब 102वां संविधान संशोधन जो है वो किया गया था, उसके पश्चात महाराष्ट्र ने क्या किया, मराठों को ओबीसी में जो है वो आरक्षण दे दिया, ठीक है, मतलब मराठा जो जनरल में शामिल थे उनको ओबीसी में शामिल कर लिया गया। और फिर उससे क्या हुआ कि जो 50 प्रतिशत जो आरक्षण की सीमा थी, ठीक है, तो उसका उल्लंघन जो है वो हो गया। उल्लंघन होने के बाद 2021 में जो है इसे सुप्रीम कोर्ट में चुनौती जो है वो दी गई, सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी गई। तो उसके बाद क्या हुआ, जयश्री लक्ष्मी राव बनाम मुख्यमंत्री की बात था, उसमें ये बोला गया कि एससी ने, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट ने जो है ये बोला कि 50 प्रतिशत से अधिक जो आरक्षण जो है वो असंवैधानिक होता है, और असंवैधानिक करार करते हुए क्या करी, उनकी याचिका जो है वो खारिज कर दी। और साथ में कहा कि ओबीसी में कौन कौन सी जातियां आएंगी ये केवल और केवल जो है राष्ट्रपति तय करेंगे। यानी एक सौ दोवां संविधान संशोधन जो है वो सुप्रीम कोर्ट में कहा गया कि एक सौ दोवें संविधान संशोधन के तहत ओबीसी में कौन कौन सी जाति आएगी इसका निर्णय करने का अधिकार केवल और केवल राष्ट्रपति को है। क्योंकि उन्होंने ऐसा इसलिए कहा क्योंकि एक सौ दोवां संविधान संशोधन कहता है। तो इसी व्याख्या के बाद क्या हुआ कि जितने भी राज्य थे उन्होंने बताया कि उन्होंने सोचा कि ये तो अपने अधिकारों का उल्लंघन है और केंद्र सरकार पर दबाव बनाया, जिसके परिणाम स्वरूप ही जो है वो एक सौ सत्ताईसवां संविधान संशोधन विधेयक जो है वो लाया गया है, ठीक है।
सर्वोच्च न्यायालय ने यह भी कहा कि राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की सिफारिशों पर राष्ट्रपति यह निर्धारित करेंगे कि राज्य ओबीसी सूची में किन समुदाय को शामिल किया जाएगा। ठीक है, इसके बारे में हम बात कर ही चुके हैं। तो इस तरह से एक सौ सत्ताईसवें samvidhan sanshodhan विधेयक जो है, ठीक है, उसकी जो पृष्ठभूमि जो है वो तैयार हुई। नेक्स्ट हम बात करें एक सौ सत्ताईसवें samvidhan sanshodhan विधेयक के बारे में। एक सौ सत्ताईसवां samvidhan sanshodhan विधेयक अनुच्छेद तीन सौ बयालीस ए के खंड एक और दो में संशोधन करेगा। एक तो तीन जगह संशोधन किया जाएगा, एक तो तीन सौ बयालीस ए में, ओके, दूसरा है ये एक नया खंड तीन भी पेश करेगा और यह अनुच्छेद तीन सौ छियासठ ट्वेंटी सिक्स सी और थर्टी थ्री थ्री एट बी में भी संशोधन करेगा। यानी तीन जो है आर्टिकल्स उन तीनों में जो है संशोधन इसके तहत किया जाएगा। संशोधन के तहत नवीनतम राज्य सूची को पूरी तरह से राष्ट्रपति के दायरे से बाहर कर दिया गया है। यानी जो ये ओबीसी वाला मैटर जो है ये अब राज्य सूची जो है वो राज्य सूची का विषय बन गया है और इस पर राष्ट्रपति का जो दायरा था यानी राष्ट्रपति की जो अधिकारिता थी वो समाप्त कर दी गई है। इसे राज्य विधानसभा द्वारा अधिसूचित किया जाएगा। अब केवल और केवल अधिकार किसके पास आ गया है? राज्य विधानसभाओं के पास आ गया है। विधेयक को यह स्पष्ट करने के लिए तैयार किया गया है कि राज्य सरकारें ओबीसी की सूची राज्य सूची बनाए रख सकती है। यानी अब ओबीसी की सूची बनाने का अधिकार केवल और केवल राज्य सरकारों के पास है, अगर ये पारित हो जाता है कंप्लीट रूप से। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि एक सौ सत्ताईसवें samvidhan sanshodhan के तहत ये तीन जो आर्टिकल है उनमें क्या संशोधन होएगा। तीन सौ अड़तीस बी, तीन सौ बयालीस ए और तीन सौ छियासठ छब्बीस सी में क्या संशोधन होता है वो भी हम देख लेते हैं। अब इसके तहत ये संशोधन होगा। सबसे पहले हम बात करें तीन सौ अड़तीस बी में। अब हमने देखा ही था कि धारा जो नौ है जो किसमें थी, एक सौ दो samvidhan sanshodhan के द्वारा धारा नौ थी, उसमें ये बात कही गई थी कि सभी राज्य सरकार और केंद्र सरकार जो है वो किसी भी ओबीसी के मामले में जो है वो एनसीबीसी यानी राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग जो है उससे परामर्श करेगी ही करेगी। ठीक है, ये बात कही गई। तो धारा नौ में जो है वो स्पष्टीकरण किया गया कि ऐसा जरूरी नहीं है कि हर मामलों में जो है वो परामर्श किया जाए, तो इसका स्पष्टीकरण भी दिया गया। साथ में ये कहा गया कि आर्टिकल जो तीन सौ बयालीस ए जो है उसमें धारा तीन जो है वो जो नई धारा तीन जोड़ी जाएगी उस पर जो है ये लागू नहीं होगी। यानी धारा नौ जो है वो किस पर लागू नहीं होगी, वो लागू नहीं होगी जो, जो कि तीन सौ बयालीस ए में, ठीक है, धारा तीन जोड़ी जाएगी। धारा तीन के बारे में हम अभी डिस्कस करेंगे कि इसकी धारा तीन जो है वो क्या है। तो धारा तीन पर जो है वो इसका इम्पैक्ट, धारा नौ का इम्पैक्ट जो है वो नहीं पड़ेगा। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। नेक्स्ट है कि तीन सौ बयालीस ए, अब तीन सौ बयालीस ए है उसको भी देख लेते हैं। इसमें धारा एक और धारा दो जो है वो पहले से ही थी कि धारा एक में हमने डिस्कस करा था कि संघ सरकार की कोई भी नौकरी होगी तो उसमें किसी को ओबीसी दे, ओबीसी में आरक्षण देना है तो इसकी अधिसूचना राष्ट्रपति जारी करेंगे, जबकि धारा दो कहती है कि राज्य सरकार की नौकरियों में राष्ट्रपति जो है वो राज्यपाल के परामर्श से जारी करेंगे। लेकिन धारा एक और धारा दो में केवल केंद्र सरकार को नौकरियों के संदर्भ में ही, राज्यों के संदर्भ में नहीं होगा। इसमें संशोधन ये किया गया है कि केवल केंद्र सरकार की नौकरियां होंगी ना, केवल उन्हीं में जो है केवल, केवल और केवल राष्ट्रपति का अधिकार होगा, राज्यों के संदर्भ में जो है ये अधिकार नहीं होगा। और धारा तीन जो है एक धारा तीन जो है वो एक नई जोड़ी गई है इसके अंदर। उसमें बात कही गई कि सभी राज्य, चाहे राज्य हो चाहे केंद्र शासित प्रदेश हो, ठीक है, वो स्वयं निर्णय करेंगे कि ओबीसी में कौन कौन आएंगे और कौन कौन नहीं आएंगे। यानी टोटली राज्य राज्य के अधिकारिता क्षेत्र में आ गया है कि ओबीसी में कौन कौन सी जातियाँ शामिल की जाएंगी और कौन कौन सी नहीं की जाएगी। जहाँ पहले राष्ट्रपति के अंडर में आती है, यानी केंद्र सरकार के अंडर में आती थी, लेकिन अभी क्या है, केवल और केवल राज्यों के ऊपर डिपेंड हो चुका है। जबकि तीन सौ छियासठ जो छब्बीस सी है, इसके तहत जो है केवल परिभाषाओं में हल्का फुल्का चेंज किया गया है, मतलब ज़्यादा चेंज जो है यहाँ पर नहीं हुआ है। ज़्यादा चेंज जो हुआ है वो अनुच्छेद तीन सौ अड़तीस बी और तीन सौ बयालीस ए, यानी इनको समझने की हमें ज़्यादा से ज़्यादा जरूरत है। तो इनमें जो है वो हुआ है, ये प्री के पर्सपेक्टिव से, मेंस के पर्सपेक्टिव से, इसके अलावा और कोई भी एग्जाम हो सभी के लिए इंपॉर्टेंट बन जाता है एक सौ सत्ताईसवां samvidhan sanshodhan विधेयक, साथ ही एक सौ दोवां samvidhan sanshodhan विधेयक दोनों ही इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। नेक्स्ट हम बात करें मौजूदा निर्देशों के अनुसार प्रतियोगिता परीक्षा के जरिए अखिल भारतीय स्तर पर भर्तियों में जो हमारी एससी होती है उसको पंद्रह प्रतिशत, एस टी है उसको साढ़े सात प्रतिशत और अन्य पिछड़ा वर्ग को सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण दिया जाता है। जबकि खुली भर्ती प्रतियोगिता होती है उसमें अखिल भारतीय स्तर पर सीधी भर्ती में एससी जो होती है उसको दिया जाता है, जो अनुसूचित जनजाति होती है, ठीक है, एससी जो होती है उसको सोलह पॉइंट छियासठ छियासठ प्रतिशत, अनुसूचित जनजाति एसटी को साढ़े सात प्रतिशत और ओबीसी के लिए पच्चीस पॉइंट चौरासी प्रतिशत आरक्षण जो है वो निर्धारित किया गया है। तो अभी जो व्यवस्था है वो ये है। ओके, नेक्स्ट हम बात करें किसी भी हालत में राज्यों को आरक्षण देते वक्त पचास प्रतिशत सीमा का अधिकार नहीं है। यानी अभी क्या हो रहा है, जब राज्य सरकार जो है आरक्षण देती है तो पचास प्रतिशत सीमा का जो है वो उल्लंघन कर देती है, चाहे महाराष्ट्र में देख लो, चाहे यूपी में देख लो, चाहे हरियाणा में देख लो, कहीं पर भी देख लो, तो वहाँ पर क्या होता है, पचास प्रतिशत सीमा का उल्लंघन हो जाता है। तो उल्लंघन होने पर क्या होता है कि अदालतों में जो है ये मुकदमे चल जाते हैं और अदालतों में फिर फैसलों के रद्द होने का क्या संभावना बन जाती है। जब भी राज्यों ने जो है इस सीमा को लांघा है, हर बार अदालत ने उनके फैसलों को जो है वो रद्द भी किया गया है। अब इसका सोल्यूशन ये हो सकता है कि पचास प्रतिशत से अधिक सीमा का जो है वो केंद्र सरकार कोई नियम लाए जिसमें क्या हो पचास प्रतिशत से अधिक आरक्षण भी दिया जा सकता है विशेष परिस्थितियों में, तब तो ये ठीक रहेगा। लेकिन अभी जो महाराष्ट्र की सरकार है वो, उसके अलावा और सरकारें भी केंद्र सरकार पर दबाव बना रही है कि आरक्षण की जो पचास प्रतिशत सीमा जो है उसको समाप्त किया जाए। देखते हैं क्या आगे क्या डिसीजन होता है। Thank you for watching this video. I hope आपको जो ये एक सौ सत्ताईसवां samvidhan sanshodhan है वो अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। इसके अलावा कुछ और जो मेरे से कुछ भी जानकारी छूट गई है और किसी को एक्स्ट्रा पता है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करिएगा। Thank you, thank you so much.